हेलो काईज, वेलकम डूटेगी आसर यूटिब चनल और कैस फिलिप कार्ड पे सेल कब से स्टार्ट होगा रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स का पहला फ्लेश सेल कब आने वाले रियल में एक्स्टरी क्या प्राइस पॉइंट पे देखने को मिलेगा तो सी बात पे कर देने एक वीडियो को लाइक, ये वीडियो का लेकट अर्गेट रखते हम 2000 लाइक का, I hope क्या पर आप कर दोगे, so guys चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं So friends, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, वीडियो स्टार्ट करने सेबल आपको बता दो यार दो वीडियो कल और एक परसू दाला था, flip card के उपर, क्यों ओर जो लोगों के भी अठके वे, तो वो कैसे मिलेंगे और मतब delivery स्टार्ट होगी, कपस होगी, कौन से रियम होगी, तो अगर आपको वीडियो स्टार्ट हो, कोई प्रोडक्ट परचेस करना या अठका हुआ है, अगर दिखना है तो लिंक मैंने इन दोनों ही वीडियो का नीचे दिस्किप्शन में दे दिया हो, ज़रू से जाओ जाके चेक आउट करो, पिन कमेंड में दिस्किप्शन में दोनों ही जगा मिल जाएगा चली सबसे पहला कोशन यहाँ पर पुछते हैं, वेंकटेश राजू, यह बलते हैं, माइक कोशन इस, विल पोको F1 गेट न्यू मियो मियो 12 अपडेट, इस सो वैं विल इट विल लाइकली तो गेट अपडेट, प्लीज रिपलाई करो भाई, हाई एक्सपेक्टेशन होगा, तो इंडिया में जो है, 4th quarter, मतलब September, October तक के आपको अपडेट डिकने को मिल सकता है, नेक्स पुछ रहे हैं, यह बलते है, my question is that why Redmi Note give AMOLED, मतलब Redmi आले AMOLED डिस्पले 18000 की रेंज में क्यों नहीं देते हैं, जबके Vivo, Samsung और Realme जैसे AMOLED डिस्पले प्रोवाइड करात जो है, 17-18000 की रेंज में AMOLED डिस्पले हर ब्रेंट को प्रोवाइड कराना चाहिए, whether it is 60 Hz, no problem, तो Xiaomi से भी request है, मैंने बहुत बार उनको message वगरा भी करा हूँ, और मतलब tag वगरा भी करा हूँ, बहुत सारी चीज़े करा हूँ, अब देखते हैं, I hope so, in future, जो Redmi Note 10 वगरा आ बहुत सारी smartphone लेते हैं, इनको ये एक चीज़ बेकार लगते हैं, Realme के हर phone के जो back panel आपको similar देखने को मिल जाते हैं, जबकि Xiaomi वाले भी आपर काफी ज़़दे design में change लेके आते हैं, ये बुलते हैं, please bro, Realme वालों को ये message कर दो, please कि वो अपने phone का design तोड़ा change कर दे, देख मुझे भी अच्छा नहीं लगते हैं, बहुत ही बढ़िया question है, वापिस से मैं suggest करूँगा Realme को, देखता हैं यहां पर क्या कुछ change करते हैं, वैसे आने वाले time में हमें पता लग जाएगा, I hope so के Realme वाले अगर ये वीडियो देख रहे हैं, भाई, design change करो, क्या कर रहे हो, नेक्स पुछ रहे हैं पर play on android, basically rapid fire पुछे है, यह बोलता है Realme या Redmi, तो I will go with Redmi, बोलते अंडर्टेकर वर्स ब्रॉक लस्टनर, तो I will go with Undertaker, यह बोलते टिक टोक या Instagram, definitely Instagram, नेक्स स्नैब्रगन या Media Tech, अफकोर स्नैब्रगन, टेक्नोरोई या ट्रेकिन टेक, दोनों ही अच और upcoming for gaming, 12,000 में best gaming phone, so I will recommend you to wait for Realme Narzo 10, because वही आपको 10, 11,000 की range में मिलेगा, और उसमें Media Tech के Helio G80 है, gaming chipset है, तो उसका wait कर सकते हो, otherwise Redmi Note 7 Pro, जो आपको अल्रेडी market में 10, 11,000 की range में मिलता है, और offer में और कम में मिलेगा, Snapdragon 675 वगर है, काफी अच्छा gaming आपर आपको provide कर देगा, नेक्स मुचरे WWE, ये बलता है Media Tech Helio G85 versus Snapdragon 710, 712, and Helio G85 equal with Snapdragon processor, तो जब ये processor launch होता हो, प्रोसेसर वाले compare करते है, Snapdragon 665 से, तो 665 से तो definitely better है, तो maybe 675, 710 के बीच का processor है, तगड़ा processor है, लेकिन अब 710 के टककर का है, नहीं है, ये चेक करने के बाद में पता चलेगा, लेकिन जो price 10,000 के range में आता है, तो काफी बढ़ी है, processor ये निकल के आएगा, नेक्स आपर बुछ रहे है, रोहान पराडे, ये बलता है, Realme X3, Mi Note 10 Lite, in mid range, so देखो, Mi Note 10 Lite, मिचे परसनली अच्छा लग रहे है, 20-22, 1000 में आता है, तो काफी जबदा स्मार्टफोन है, का ओफ डिस्पले क साथ में, आप Realme X3, क्या स्पेक्स आएगे, भई, पता नहीं, आएगा, डेफिनेटली इंडिया में अगर आता है, तो comparison video आपको चैनल पर मिल जाएगी, वैसे Mi Note 10 का light का जो design है, मैं परसनली इस पर फिदा हो चुका हूँ, so guys, next बोच रहे हैं, आपर सुवंकार रवाई, यह बलते हैं, लव यू भाई, फ्रम असून सुल, भाई, लव यू टू फ्रम मुंबाई, यह बलते हैं, भाई, औरेंज और ग्रीन जोन में 4th में से e-commerce स्टार्ट हो रहा है, तो क्या आप मोबाईल कमपनी भी अपने pending phone launch करने वाले हैं, तो yes, वो लोग launch कर सकते हैं, जो पुछ चुका है, बहुत इरिटेटिंग हो चुका है, कुछ ना कुछ तो यहां पर चालू होना चीए, नेक्स पुछ रहे है, अदित्य शुदोरे, यह बलते आसरबाई कैसे हो, मैं बहुत ही बड़ी आप, कैसे मुझे पताना नीचे कमेंट्स में, यह बलते हैं, बलते ह यहां पर घर में रहना, जब तक लॉक्डाउन नहीं कुल जाता है, पुरी तरीकी से, और सांगली में, यार मतलब, ओरेंज जोन है, ग्रीन जोन है, तो डेफिनिटल आपके डिलिवरी चालो जाएगी, पिन को डिपेंड करता है, आपका कौन से जोन में, रियाज में आता जो फिलिप कार्ड पर एमेजॉन पर चार में से जो नॉर्मल बाइनाओ का बटन मिलता है, वो स्टार्ट हो जाएगा, और अगर आप ऑफर की बात करेंगा, तो फिलिप कार्ड और एमेजॉन पर आपको बहुत ही जल्दी, 17 में के बाद में ही जो है, ऑफर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कमपनी का बहुत जादा लॉस हो चुका है, अल्मोस दो माइने का ये लॉकडाउन अभी खतम हो जाएगा, मतलब 17 में तक के, तो बहुत जादा नुकसान हो चुका है, तो जो स्टॉक पड़े वाइबन को फटा फट से निकालना है, तो अब सेल तो यह बुच रहे आपर, भाई मैं वेस्ट बेंगॉल में हूँ, मेरा एरिया और इन जोन में है, तो क्या तीन तारिक तक के बाद नया फोन ओर्डर कर पाऊंगा, और मुझे COD का उप्शन मिलेगा या नहीं, भाई वीडियो मेंने दो दालो, चेक आउट कर लेना, सारी डिटे बाजार इमेच की बैटरी है, काफी बडिया चलती है, भीने रिव्यू करा था, एक दिन तो आराम से निकल जाती है, लेकिन आपको एक चीज़ देखना पड़ेगी, 120 Hz पर रख्या अगर आप चलाते हो, तो कोई भी फोन हो चायवा, S20, Ultra अगरा, जो भी स्मार्ट फोन हो 120 Hz पर चलेगा, तो बैटरी दूसरे फोन के कमपैजन में थोड़ा जाएगी, तो यहाँ पर मैं बोलूँगा, कि अगर आपको बैटरी लाइफ जादा चलाना है, तो 60 Hz पर कर दो, और अगर आपको चलेगा 120 Hz का मज़ा लेना है, तो थोड़ी ड्रेन तो आपकी फास्ट हो पर में बैस फोन है, पबजी भी अच्छी तरीके साहराम से चल जाएगा, ऐस वेल आपका बैटरी और प्रसर काफी डीसंटली परफॉर्म कर जाएगा, तो नोट 9 प्रो डेफिरेटली आप परचेस कर सकते हो, 15,000 में या तो नोट 9 प्रो या तो रियल मी 6, लेकिन आपकी रिक्वार्मेंट के इसाब से जो है, 9 प्रो बेटर डिवाइज है, नेक्स बुच रहे हैं अपर अफसर पाशा, ये बलते हैं भाई, रेट्मी नोट 9 तक इंडिया लॉंच, दस हजार में लॉंच होगा क्या, तो लीक्स के कोडिंग जो है, 10 से 11,000 मैक्स तू मैक्स आपक तक कि हम जो रेगूलर जो हमारी लाइफ थी वैसी आपर खुल जाए, नेक्स बुच रहे हैं पर प्रजवाल सुवाकला, ये बलते हैं या सिर भाई, रेट्मी नोट 9 प्रो मैक्स की पहली फ्लैस सेल आएगी या सेल कब स्राट होगी, तो रेट्मी नोट 9 प्रो मैक्स जो के पास अविलेबल है, और I think so, कि जल्दी से यहाँ पर सेल स्टार्ट कर देना चीए, गैस नेक्स कोचन यहाँ पर मुहमद, अबू, फजल पुचते हैं, भाई मुझे ओपो रेनो, बिसिकली ये टैनेक जूम की बात करें, इनको डिजाइन बहुत ही कमाल का लगता है, औ भी अपकमिंग सेल में, तो येस, आपको देखने को मिल सकता है, जैसे ही पहले अभी 40,000 है, I think हो चुका है, अब अब जी एस्टी बढ़ने के बाद में, तो सेल में 10-12,000 का पहले ही डिस्कॉंट मिल रहा था, फिर कार्ट पहला का ओफर था, तो येस, ओफर में जो अगर पहले का स्टॉक बहुत जादा पड़े है, तो 25,000-26,000 की रेंज में मिल सकता है, तो मैं इसके लिए बोल रहा हूँ कि वेट कर लो, ओफर सेल वगरा का, ताकि आप अच्छी डील यहां पर ग्रैप कर पाओगे, नेक्स बुछ रहे हैं पर एंडरुड यूजर, ये बलते पोको एफटू इंडिया लॉंच प्राइज एंड स्पेक्स बता दो प्लीज, पोको एफटू, पोको ग्लोबल के ट्विटर पेच पर बहुत सारे यहां पर हिंट दे रहे है, कि पोको एफटू आने वाल है, तो डेफिनेटली जो है कुछ न कुछ यहां पर खीचडी पक प्राइबागा, तो बिस बाइस जार मेरेगा, तो डिपेंड करता है, और स्पेक्स तो अभी तक के सीरियस लीक्स बगरा तो बहुत जादा आ रहे है, लेकिन इक भी चीज नहीं हुए, इसलिए मैं आपको यहां पर गलत इंफोर्मेशन नहीं देना चाहता हूँ, तो प्राइबागा, तो मैं आप लोगो वीडियो बना के प्रता दूँगा, नेक्स मुछ रहे हैं आपर टेक्नो प्रदीप, यह बलते हैं अंडर 10 के बैस फोन, कैमरा फोन बताओ, तो बैस फोन, कैमरा फोन, रेड्मी नोट 7 प्रो, हाँ थोड़ा पुराना जरूर हो चुका यह बलते हाई भाई, वीच मुबाईल आशुट बाई, अंडर 17 के, तो 17-8 राजार का बचट है, पोको एक्स टू, यह तो रेडमी नोट 9 प्रो मैक्स, यह दोनों डिवाइस सबसे बैस्ट है, प्रारिडिस के साब से जो है, सलेक कर सकते हो, वैसे कमपारिशन वीडियो भ यह तो ले सकते हो, अधरवाइस, रियल में X2 जो आपकी रिक्वार्मेंट को पूरी करते है, वो भी कम प्राइस पॉइंट पे, नेक्स पूछरी यह पर सिदे शुम, यह बोलते है, ब्रो, IQ 3 का प्राइस ड्रॉप हो गया है, 35K में मिल रहा है, PUBG के लिए कैसा रहेगा, UI स से भी कम में offer वगरा का वेट करो, थोड़ा card वगरा भी लगा देना, और कम में मिल जाएगा, तो यह 70, अगर आपको gaming smartphone चाहिए, तो IQ के साथ में आप जा सकते हो, अभी यह प्राइस पॉइंट पर काफी decent option है, नेक्स मुझ रहे हैं, आप सही अन्थन करमाकर, यह बनते है Helio G90T versus Snapdragon 720G, तो performance scores वगरा देखोगे, तो काफी similar है, लेकिन अगर आप मुझसे पूछो के भाई, कौन सा chipset लोगे, तो मैं जाओगा Snapdragon के साथ में, कि जो GPU है, बहुत सारी जो apps से, games से, उसके लिए optimize करा जाता है, lag वगरा कम देखने को मिलता है, hitting issues कम देखने को मिलती है, त तो 720G के साथ में आप जा सकते हो, तो यह काइस Q&A वीडियो थी, I hope कि मैंने आप सारे सवालों के जवाब बिल्कुल बराबर से दे दिया हूँ, कोई question चूड़ गया, कोई question अभी के भी, अगर आपके mind में आ है, कोई question यहाँ पर tab मैं से लेना मैंने भूल गया आपने बा और राफ़ कि मैंने आ टेँ